मध्य प्रदेश में इस साल के आखिर में विधानसभा चुनाव होने हैं, लेकिन उससे पहले ही सत्तारूढ़ बीजेपी को बड़ा झटका लगा है। विधानसभा चुनाव से पहले हुए नगरपालिका के उपचुनाव में जहां बीजेपी को बड़ी हार मिली है, तो वहीं कांग्रेस ने जबरदस्त जीत के साथ डंका बजाया है। आंकड़ों के मुताबिक कांग्रेस के 12 में से 9 पार्षदों को जीत हासिल हुई है। मध्य प्रदेश में 15 साल से बीजेपी की सरकार है। इस बार भी पार्टी जीत का चौका लगाने का दावा कर रही है, मगर उपचुनाव के नतीजों से उसकी राह मुश्किल नजर आ रही है। दरअसल मध्य प्रदेश के 11 जिलों की नगर पालिकाओं के 12 वार्ड में उपचुनाव हुए थे, जिसमें बीजेपी की बड़ी हार हुई। सत्तारूढ़ पार्टी को महज तीन सीटें ही मिली हैं, जबकि विपक्षी कांग्रेस ने नौ सीटों पर जीत का डंका बजाया। इस जीत के बाद कांग्रेस नेताओं का कहना है कि अभी तो ये शुरुआत है, पूरी पिक्चर तो आने वाले विधानसभा चुनाव में नजर आएगी। वहीं हार के बाद बीजेपी के नेता बोलने से बच रहे हैं। वैसे होशंगाबाद जिले के पंचमढ़ी कंटोनमेंट बोर्ड में हुए चुनाव के नतीजे भी कांग्रेस के पक्ष में रहे थे। पार्टी ने सात में से छह सीटें जीत ली थीं। पार्टी के लिए इन छोटी छोटी जीत के बड़े मायने हैं, क्योंकि 2003 के बाद से ही राज्य में कांग्रेस जीत दर्ज नहीं कर पाई। ऐसे में ये नतीजे उसे विधानसभा की दहलीज तक पहुंचाने में मददगार साबित हो सकते हैं। वहीं अगर बीजेपी की स्थिति देखें तो लगातार उपचुनावों में हार रही बीजेपी के लिए चिंता की बात है, क्योंकि सिर्फ विधानसभा ही नहीं बल्कि लोकसभा के लिहाज से भी ये बहुत बड़ा राज्य है। पिछले चुनाव में पार्टी ने उनतीस लोकसभा सीटों पर जीत दर्ज की थी। ऐसे में विधानसभा के साथ साथ लोकसभा की जीत भी उसके हाथों से खिसक सकती है। DB Live की रिपोर्ट।